सपने कभी कभी उल्टे भी हो जाते हैं।
तो तो और भी बढ़िया बात है। मैं तुझे लेने नहीं आऊँगा, तू मुझे लेने आ जाएगी क्यों?
अरे जा।
नहीं बताओगी।
बताऊँगी।
कब बताओगी?
फिर कभी।
नहीं।
वैजयंती का जन्म अगस्त 1936 को चेन्नई में रहने वाले एक अयंगर ब्राह्मण परिवार में हुआ था। चूंकि मां एक प्रख्यात अभिनेत्री थी और अक्सर व्यस्त रहती थी, तो वैजयंती की परवरिश उनकी नानी यादुगिरी देवी ने की थी। छोटी उम्र से ही वैजयंती की नृत्य शिक्षा शुरू कर दी गई थी। स्कूली पढ़ाई के साथ साथ वैजयंती भरतनाट्यम की शिक्षा भी ले रही थी। पंद्रह साल की उम्र तक वैजयंती भरतनाट्यम में पारंगत हो चुकी थी। साल उन्नीस सौ इक्यावन में आई वो फिल्म जिसने वैजयंतीमाला को हिंदी सिनेमा में एक जबरदस्त और मजबूत शुरुआत दिला दी, ये फिल्म थी बहार। वैजयंतीमाला के करियर में 1955 में आई देवदास फिल्म का बड़ा ही महत्व है, क्योंकि इस फिल्म से लोगों को पता चला कि वैजयंती न केवल एक बढ़िया नृत्यांगना हैं, बल्कि एक उम्दा अदाकारा भी हैं। वैजयंतीमाला ने चंद्रमुखी का किरदार निभाया था। फिल्म गंगा जमुना के लिए ही वैजयंती को फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। साल उन्नीस सौ छियानवे में फिल्म फेयर ने ही वैजयंती को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया था। एक दफा वैजयंती कश्मीर में डल झील पर किसी फिल्म की शूटिंग कर रही थी। एक सीन के दौरान वैजयंतीमाला डल झील में गिर पड़ी और बीमार पड़ गई। उन्हें तत्काल मुंबई लाया गया। इत्तेफाक से वैजयंतीमाला का इलाज डॉक्टर चमनलाल बाली ही कर रहे थे। इलाज के दौरान वैजयंतीमाला और डॉक्टर चमनलाल बाली की दोस्ती हुई और फिर दोस्ती प्यार में बदल गई। फिर वैजयंतीमाला व डॉक्टर चमनलाल बाली ने शादी कर ली। इस तरह वैजयंतीमाला बन गई वैजयंतीमाला बाली।